students welcome again अज ज़िदा अपना ज़िदा टॉपिक है पंजाबी दिनाल ही related है एद विचसी में ज़िदा टॉपिक हो है वाक बोद syntax वाक बोद ज़िदा व्याकरंद हो पाग है ज़िदे विचसी जड़ी वाक रचने ते वाक दी वंड वाक वट अंदरा ते जड़ी विश्राम चिन्दने उना वरे जानकारी प्रापत कर दे है तो नीप आशादी सब्तों छोटी काई है जिकर तो नो आँदर डैश पाशादी सब्तों छोटी एक आई है तो नीए भी आशाद तो नीए पाशादी सब्तों डैश एक आई है छोटी एसरी के नलवे तुसी एक एक लाइन दे विच्छों जड़े MCQ ने हो त्यार करने है तो नीए तो अखर बन दे हन आते अखरां तो शब्द बन दे हन ते शब्दानों मिला के वाख तो आशादी जड़े सब्तों वड़ी काई है वहो वाख है क्योंकि जड़ें तुनिया ने होने तो अखर बन दे है ते अखरां तो शब्द ते शब्दान तो वाख होन जड़ों सी कोई भी वाख लिख दिया था ओधे आंते दे विच असी पूरन विश्राम चेंद लों दिया क्योंकि इदना सानु क्लियर हो जड़ें कि जड़ें वाख है हो कंप्लीट हो गया होने थे कुछ एग्जेंपल जीती है नाल पिक्चर्ज भी ने पाशन रेहा है दे नेता पतंग है रेहा उड़ा बच्चा मैं हां रेहा पड़ हुन शब्दा इना देविचे ठीक वरते गए दी बट जीड़ी वाख बनते रहो सही नहीं है मिन्द शब्दान दा जीड़ा कर्म में सीकुंस हो सही तरीक के नाल नहीं लगाया गया हुन किद्दा आएगा नेता पाशन दे रेहा है इना सही वाख बन जीड़ा बच्चा पतंग उड़ा रेहा है मैं पड़ रेहा हां इनल एहे जीड़े वाख ने हो सही बन गेने हुन जीड़े वाख ने शब्दान दे उस समूनों सी कहने या जिस्तों जीड़ी गाल्ला है पूरी तरह समझ आ जावे ते उस दा कोई अर्थ निकलदा होए जीड़े शब्दान दे समूनों की कहने या जीड़े वाख बट ऐस तरह दा वाख होना चाहिए जीड़े तो जीड़ी गाल्ला हो पूरी तरह समझ आ जावे ते दा कोई ना कोई अर्थ निकलदा होए जीड़े मैं कोई शब्द लिख रही है मैं रोटी खांदा हां ताद दिखो सानौ वाख क्लियर हो रहा है बड़ जेकर से लिखे भी मैं खांदा हां हुन सानौ क्लियर नहीं हो रहा के मैं की खा रहा है हुईच वाकदे पाग मुख रूप व्च वाक दे दो पाग होन दे ने उदेष अते विदेग दोसी पहला म facing स्कूल टाइम ग्रेमर कहें है है मुख रूप देवचे सिगाल कर देएं, दो पार्ट होंदेने, पहला है उदेश, ते दूसरा है विदेश, होना उदेश कीनू केंदेने, वाकदा जिड़ा पहला पाग होंदे, उनू असी उदेश केंदे, मींज इस हमेशा स्टार्टिंग देवच होंदे, जिड़ा इसकार के देश करता दा होना बहुत जरूरी है, उने एदेवच जो एगजेंपल देती है, आशू पुस्तकां खरीद रहा है, उन वाकदे विच उदेश केड़ा है आशू, क्योंके जिड़ा करता होएगा, ति ओही उस वाकदा जिड़ा उदेश होएगा, नेक्स्ट है विदेश के देश केड़ा होना बहुत जरूरी है, उने एदेवच जिड़ा पुस्तकां खरीद रहा है, आशू एदेवच उदेश होगया, ति की कर रहा है, उने जिड़ा पुस्तकां खरीद रहा है, यह वाकदी विच विदेश होंदा है, ति बाकी जिड़ा complete sentence है, वाकदा विदेश होंदा है, ति वदा दूसरा पाग होंदा है, कुछ होर एक्जेम्पल जे ना था हून मैं उदेश ते विदेश क्लियर कर रही है, एथे देखो बचे उदेश लिखे है विदेश ते थे हुन कुडि सौर ही है, कुडि उदेश है, विदेश किया, सौर ही है, मैं पढ़ा रही ह lou, मैं एदेविच उदेश पढ़ा रही ह années, विदेश होंदा है, लड़के खेड रहे है हैं, लड़के उदेश है, एकरता ने, क्य veins कंशे रहेने ते जड़ कम हो रहे हैं विदे खेड रहे हैं मी पैय रहा है हुण मी एदि विच उदेश ते पैय रहा है विदे होने जड़े वाकने नर्च कुड़ी लड़के मी उदेश ने Iz. अग्जामपल तो क्लिएर हो रहे है ते जड़े विदेश ने सउर ही है मी जड़ी खेड़ी एक्टिविटी हो रहा है खेड़ रहे है motorcycle रहे है तो कंप्लीट वाक जदों सी उदेश्ते विदे एनू आपस दे विच जोड़ देांगे ताहे जड़ा complete sentence हो बन जेगा मिन्च उदेश्ते विदे एनू जोड़न दे नालगी जड़ा complete sentence हो बन दे ते सानों सा sentence दी जड़ी formation हो समझ आजन दी है dear students next video दे विच सी वाक वंड़ वरे करांगे के जड़े वाक ने हो दी केड़े केड़े पक्खा दो किस तरी के नाल जड़ी वंड़ हो किती गई है thanks for watching